नमस्कार, स्वागत आपका हरियाणा न्यूज़ 24 पे। हम गुरुकुल में मौजूद हो पाली बाबा जयराम दास और राजीव दीक्षित तपोभूमि, और ये जिला महेंद्रगढ़ में गुरुकुल है, पूरे वर्ल्ड में प्रसिद्ध है। और यहाँ पे हम मौजूद है, पीछे वही बच्चे देख लीजिए गुरुकुल के, और साथ में हमारे साथ गुरुकुल के संचालक गुरुकुल के महंत कमलकांत जी उपस्थित हैं, और साथ में एक महिला, दो छोटे छोटे बच्चे बैठे हुए हैं। तो आज का पर्पज़ हम जानते हैं, क्या गुरुजी क्या कहने जा रहे हैं। जी गुरुजी।
अखंड भारत स्वाभिमान का एक लक्ष्य है, 20 लाख से अधिक जो बच्चे रोड पे हैं, मेरी अंतिम सांस से पहले वो भारत के गुरुकुलों में होंगे।
जी। जी।
और मैं सभी दर्शकों को बताना चाहता हूं, इस समय रोड पे तीन प्रकार के बच्चे हैं। पहले बच्चे वो जिनके माता-पिता कर्म विहीन हैं। सैकड़ों से अधिक बार गुड़गांव टोल पे, दिल्ली के टोल पे मैं व्यक्तिगत रूप से गया हूं, मैंने उन बच्चों को गोद में उठाया है और जैसे ही मैं उठाता हूं तो भाग के उनके माता-पिता आते हैं, बोलते हैं हम राजस्थान से जी आए हैं बच्चों को घुमाने के लिए। दूसरे प्रकार के जो बच्चे इस देश में होते हैं, रोड पे जो भीख मांग रहे हैं, बड़े-बड़े उद्योगपतियों के बच्चों को किडनैप किया जाता है और उनसे मोटा पैसा वसूला जाता है।
जी।
तीसरा प्रकार का जो बच्चा होता है, हाँ किडनी कांड, तीसरे प्रकार का जो बच्चा होता है उसमें बच्चे को हरियाणा से किडनैप किया जाता है और बम्बई में जाके भीख मंगवाई जाते हैं।
किडनी कांड भी तो है ना।
चौथा जो प्रकार है वो वास्तव में जेन्युइन है, जिसकी संख्या शायद दस हजार भी नहीं होगी, मैं दावे के साथ कहता हूं दस हजार भी नहीं होगी।
यदि ऐसे के
और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरे देश को आमंत्रित करता हूं कि आप चाहे बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख, पचास लाख बच्चे दे दो, ईश्वर ने मेरे को सामर्थ्य दिया, मैं एक एक बच्चे को अपने बच्चे की तरह पालूंगा। लेकिन एक रुपया भी अगर आप भीख देते हो तो ये बच्चा देखिए, ये नन्हे नन्हे बच्चे इनके बचपन के हत्यारे हो आप, इससे बड़ा पाप कुछ नहीं है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस प्रकार के माता-पिता काम नहीं करते और रोड पे बैठे होते हैं और बच्चों से भीख मंगवाते हैं। आज गुरुकुल में भी ये आए और इन्होंने ये पर्चा दिया कि हम यहाँ से आए, हमारा घर नहीं है। ऐसे प्रपोजल मैं लाखों ट्रेनों में दे चुका हूं, जो अपाहिज बन के बैठे हैं उनको दे चुका हूं। मैंने एक प्रपोजल दिया कि आप अपने परिवार सहित इस गुरुकुल में आइए, आपको दो कमरे देंगे, आपके बच्चे वहीं रहेंगे, पढ़ेंगे जैसे बाकी बच्चे पढ़ रहे हैं इसी तरीके से बच्चे पढ़ेंगे।
अब हमारे
लेकिन इन्होंने ये देखिए, ये, ये देखिए, सुशीला एक हजार रुपए किसी ने दिए हैं, राहुल किसी ने दिए हैं, रवि किसी ने दिए हैं, किसी ने किसी, ये जो देने वाले हैं, मैं देने वालों की भा-, भावनाओं का सम्मान करता हूं, लेकिन सब देने वालों को एक बात कहता हूं, कहीं ना कहीं आप पाप के भागी बन रहे हो।
अब आप तो सुना दिया, अब हम भी सुनाएँगे वो झूठा मूठा तो भगवान भी माफ नहीं करता ऐसा। हम भी तो बात कर रहे, थोड़ा बात हमको थोड़ा हमारे ऊपर करना।
आपके पैसे देने से ये व्यापार चल रहा है। जिस दिन आप देना बंद कर दोगे, ये माता-पिता बच्चों को स्कूल में भेजेंगे, गुरुकुलों में भेजेंगे और खुद काम करेंगे। इसलिए इस षड्यंत्र से खत्म करना ये मेरे जीवन का पहला लक्ष्य है। और जब इनको बोला गया कि आप यहीं रहो, बिटिया को यहाँ छोड़ दो, तो इन्होंने अपनी बात बदलनी शुरू करी। अभी भी आप सुनना इनकी अलग अलग प्रकार की बातें, कहते हैं जी हमारे वहाँ रहते हैं।
हाँ अब हमारे
और मैं खुले दिल से आपको बोलता हूँ कि अगर इनको आज मैं खुले दिल से कहता हूँ कि दो कमरे इनको दूंगा और अगर ये दोनों तीनों बच्चे देते एक लाख रुपए इन बच्चों के नाम एफडी करूंगा, एक लाख रुपए मेरी नेक सैलरी में से एफडी करूंगा, बशर्ते कि ये बच्चे यहीं रहे और पढ़े।
वही हमारे कहते हैं
लेकिन ये नहीं आएंगे और अगर ये आए तो इनका स्वागत है। और अब इनकी काली काली लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी बातें सुनना, बाबूजी हम ये है वो है, और ये टोटली ड्रामा है। सबसे पहले ये पेपर पकड़ाया, जब इनसे सवाल पूछे तो बोले बाबूजी नहीं, हम नहीं, हम नहीं, हमारे वहाँ है। मैंने कहा कि बेटिया को यहाँ छोड़ो, आपके पति को लेके आते हैं, तुम दोनों यहाँ रहना। बोले नहीं नहीं बाबूजी हमारी बिटिया नहीं रहेगी। मैंने कहा गाड़ी में चलो, मैं बैठा के लेके आता हूँ।
वहाँ ले गए
फिर तो ये देखिए डेमो है, और ये छोटी सी प्यारी सी बच्ची देखिए
फिर क्या करें, बच्ची माँ के नहीं
जी।
बा, और इनकी उम्र देखिए मात्र तीस इकतीस साल उम्र है, पिता भी है और पूरा पूरा देश इस हालात में है।
पूरा दो बात नहीं।
तो मैं एक ईमानदार पत्रकार होने के नाते आपसे निवेदन करता हूं कि इसे एक युद्ध बना दीजिए कि जहां भी बच्चा दिखाई दे उसे राजीव दीक्षित गुरुकुल में पहुंचाए। हमारे पास बहुत बड़े बड़े योद्धा हैं, हमारे पास मंगल पांडे है, ये देखिए, हमारे पास जतिन बग्गा है, हमारे पास खुदीराम बोस है, और ये सब बच्चे इनको पढ़ाएंगे। देखिए ये इसकी उम्र की ये रानी लक्ष्मीबाई है, बेटा खड़ा होना, ये पाँच सौ रुपये की अपनी दवा एक दिन में बना देती है, सुबह सुबह दस लीटर गोमूत्र इकट्ठा कर देती है और दिन में पढ़ाई करती है। और इन बच्चों को आप जो भीख मांग रहे हैं हमारे पास दोगे, हम इन्हें राष्ट्र, धर्म और प्रकृति के लिए लड़ना सिखाएंगे। एक भी बच्चा धर्मद्रोही नहीं होगा, राष्ट्रद्रोही नहीं होगा, सरकार के ऊपर बोझ नहीं बनेगा। तो मेरा निवेदन है,
जी, कहाँ से आए हो?
हम लोग सोजत रोड पाली जिला।
तो यहाँ पे अब गुरुजी कह रहे हैं आप रहे, आप कमरा दे रहे हैं, एफडी करवा रहे हैं बच्चों को।
सुने ना, अब हमारी भी सुनो।
हाँ।
हम आए गांव से, गांव में गए थे, हमको कुछ कपड़े दिए, आटा भी देते, खाने का ही दिए सब। एक बहन जी ने बोला कि तुम्हारी बच्ची उल्टी हुई थी वहाँ पे, उल्टी हुई थी तो इसको बोला कि यहाँ पे गुरुजी रहते हैं। मैं क्यों कहाँ पे, पहले मंदिर पे देखा मैंने, मंदिर पे नहीं मिले, तो वो बोले कि इधर आगे जाके जहाँ पे गाय गाय रहते, गौशाला है, गौशाला के अंदर जाके गुरुजी मिलेंगे आपको।
वो भी तो
मैं क्या हाँ, तो पहले वो भैया मिले थे हमको, तो हम इसको मांगा, तो वो बोले कि नहीं गुरुजी आएंगे जब हम देंगे।
आप
तो दीदी को भी मांगा तो वो दीदी बोली कि हमारे गुरुजी नहीं है। तो इसके बाद फिर इस गुरुजी से मांगा तो ये गुरुजी हमको बोल रहे थे कि ऐसी बात है, बच्चे लेके मत घुमा करो, तो वो सुन दिया। तो फिर हमने बोला गुरुजी हम लोग पैसे नहीं मांग रहे, ये हमारे बच्चे है, थोड़ा इसको देख लो, इसके गले में खाना नहीं पचता है।
हालत इसकी बिगड़ रही है। बस इसके बाद कोई इससे बात किया ना कुछ किया न, वो वो बात पेपर में जो नाम लिख के रहते, जो हम भीख मांग रहे।
तो भीख क्यों मांग रहे हो?
इससे पहले उमा, बात सुनो, पहले उमा फैक्ट्री में हम लोग काम करते थे। कहाँ पे? जोधपुर में उमा फैक्ट्री में काम करते थे। वहाँ हमारी पहली तनख्वाह थी साढ़े पाँच सौ, तो अब हो गई वो करते करते हमारी तनख्वाह कुछ घटाते गए, बढ़ाते नहीं गए। तो फिर हम लोग निकल गए इधर हरियाणा साइड में, बोले काम देते, कोई पाँच सौ में देते, कोई छः सौ में देते। तो दो तीन दिन हमने काम भी किया मंडी में। मंडी में जो होते ना, एक तो वो रुई है ना, रुई वो निकला, वो भी इधर काम करते हैं।
आपके आप, आपके घर वाले कहाँ हैं?
अभी आज नहीं मिला काम, तो हम लोग मंडी में रुके, हम लोग महेंद्रगढ़।
कहाँ पे काम करते हैं? महेंद्रगढ़। कितने दिन से हो?
हम हमको पंद्रह बीस दिन हो गए यहाँ पे।
तो आपको गुरुजी कह रहे हैं यहाँ रह जाइए, आपको खाना पीना रहना सब।
गुरुजी बोले तो हम गुरुजी को क्या बोले, मैं गुरुजी हमारे साथ में पंद्रह सोलह जने, हम यहाँ आके आपके पास रह जाएंगे, नहीं आप आप अभी हमको दवाई ववाई दे दो। अब हमारे साथ वाले संस्था को साथ लेके आएंगे जब रहेंगे कि बच्चे अकेले यहाँ पे अब कभी यहाँ बात नहीं, अभी काम ये आप
बच्चे नहीं भीख तो मांगते हैं बच्चे।
ये ये पर्चा देखिए लांबा जी, ये देखिए, ये मैं
ये तो हमने मांगे हैं। पूछो आपके ए, संस्था में जितने भी जने इधर खड़े हैं, इन्हों को सही बोलो कि बच्ची ने पेपर दिया था कि इसकी माँ ने दिया था, फिर ये संस्था वाले आपको क्या बोलेंगे।
ये ये पेपर देखिए, ये ये देखिए
ये पेपर मैंने दिया, बात सुनो, ये पेपर मैंने दिया तो फिर इसने पंडित जी हमको बोल दिया तो हमको भी शर्माना आ गया, क्यों कि बोले पंडित जी मुझे जाने दो, पंडित जी बोल दिए तो इसको बात से बोला मैं कि पंडित जी आप हमारे बच्चे को दवाई दे दो बस। इसके बाद में बोलता कि आप, आप मैडम को बोला कि आप
तो आप इतनी गर्मी में घूम रहे हो, छोटा सा बच्चा है, बिल्कुल छोटा सा, और आप ये मांगते हुए घूम रहे हो ये गांव-गांव में छोटा बच्चा साथ लेके, तो थोड़ा आपको सोचना।
नहीं, हम लोग निकल जाते अभी। हाँ, ग्यारह बारह बजे तक हम लोग रहते हैं।
तो ये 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 तो खाने की चीजें क्या, इसमें कपड़े लेके आए हो,
फिर ये कपड़े भी है, रोटी भी है, देखो रोटियां भी है, और देखो बात सुनो, ये देखो आटा भी है, घरों से लाते हैं, और कोई कोई कपड़े भी पहनने के लिए देते हैं, और कोई कोई बच्चों के भी पहनने के, कोई साड़ी भी देते हैं।
चलो रोटी भी है, लेकिन देखो अच्छा
देखो आपसे क्या झूठ बोल रहे थे, देखो कोई खाने की भी देते सब। तो वो भी बोले बहन जी ने ये बिस्किट ना अभी तक अभी भी खोला है, देखो ये बिस्किट इसमें से एक दिया,
अच्छा, आपका घरवाला और आप यहाँ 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 पे रह जाइए ना, बच्चों को गुरु जी कह रहे हैं।
यहीं रहेंगे। बोले आप गुरुजी से, गुरुजी तो ऐसे गर्म हो रहे कि क्या नाम, मैं क्यों गुरुजी हमारा बात सुनो, हम इधर ही रह लेंगे, अभी आपका तुम्हारा नाम सुन के थोड़ी दवाई। वो वो भैया इधर बैठे तो वो भी हमारे इधर सो इधर का है, पाली, पाली का नहीं।
गुरु जी
लांबा साहब, इन्होंने तीन बार स्टेटमेंट बदली। मेरी इच्छा है, दिल से इच्छा है ये बच्चा मेरे पास रहे, क्योंकि मेरा ही बच्चा है। इस सृष्टि में जो भी है सब हमारा है, मनुष्य का है। और सबसे पहले मैं नहीं था इस कमरे में, और ये बच्चा था, ये कह रहे कि इन्होंने भीख नहीं मांगी। ये लिस्ट मैंने नहीं बनाई है, ये लिस्ट इन्हीं की है। और इन्होंने ये पश्चिम बंगाल से, बेटा कहाँ से, ये पहले कक्ष में बैठा था, इनके सामने ये रखी लिस्ट मुझे, क्योंकि मैं इस पे बहुत लंबे समय से काम कर रहा हूँ। मेरे बचपन से सपन था कि मैं भीख से मुक्त कर दूं भारत को।
आप पैसा मांगे हाँ या ना?
इन बच्चों आप इनसे पूछिए कि इन्होंने मांगा नहीं मांगा, कहाँ से है?
आप ये बोलिए पैसा मांगे हाँ या ना? मैं पश्चिम बंगाल दुर्गापुर से हूँ।
हाँ।
आप बोलिए पैसा मांगे हाँ या ना?
पैसे हमने आपसे मांगे थे, है ना?
हाँ तो ये बोलिए तो दवा नहीं ना है पहले दवा का बात आप नहीं बोल रहे
तो पर्ची बात सुनो, नहीं दवा नहीं, तो
जब
सीधे आते ही पैसा मांगिए मदद मांगिए मैडम हाँ पैसा मांगिए आप।
पैसे मांगे ब्रदर कुछ मदद करो। क्या आपसे ऐसा बोला कि हमको कि पाँच सौ दियो के
हाँ पैसा ही पाँच सौ नहीं लेकिन पैसे ही आप मांगी थी।
पैसे मांगे कि आप कुछ मदद करो।
हाँ तो आप मान रहे हैं अभी पैसा मांग रहे हैं?
हाँ तो
हाँ तो पैसा तो मांग रहे थे तो
आप
पैसे बात सुनो, हमने
भीख ही मांग रही है।
आप बाबा साहब एक बात देखिए, इस देश का दुर्भाग्य देखिए कि मात्र 11 बजे तक ये लगभग बावन सौ रुपये इकट्ठा कर चुकी है।
नहीं आज तो किया,
ये ये सारे साइन देखो, एक हजार रुपये सुशील ने, या तो ये झूठे हैं, ये इनका ड्रामा है, राहुल 500, राजू, पूरण सिंह, ये टोटल 5000 से ज़्यादा है। यहाँ पर मजदूरी 500 साढ़े पाँच सौ रुपये है। मेरे को दुख इस बात का नहीं है कि 5000 ले लिए, लेकिन ये इतने बुरे हैं कि इनके पास खूब पैसा होने के बाद भी इन बच्चों का इस्तेमाल किया जाता। मैंने अनेकों इंसिडेंट्सों में देखा, बसों में, ट्रेनों में, रेलवे स्टेशन पे, इवन इवन जिन लोगों के पैर हैं, वो जबलपुर रेलवे स्टेशन का केस है, बैठा हुआ है व्यक्ति पैर दबा के, और जब मुझे लगा यार ये तो इसको मेरे को सिक्योरिटी गार्ड की आवश्यकता है, मैंने जबलपुर के व्यक्ति को बोला इसका तुरंत जो है टिकट करवाओ, हमारे गुरुकुल में हम इसे चौकीदार बना देंगे।
हम तो हमारे बच्चे पूरा गांव घूम लिया, हम अभी गांव में ऐसे बोलते कि बच्ची मांगी तो नहीं मांगी पूरा।
वो बंदा तुरंत एट द स्पॉट खड़ा हो गया। इसी प्रकार से ये स्कैंडल है, यानी कि इनको अपने बच्चों से आप देख लेना, ये अपने बच्चों को छोड़ के नहीं जाएंगे, ना ये वापस आएंगे। मैंने इनको ये कहा कि बिटिया को यहाँ छोड़ जाओ, आपके पति को ले आओ यहाँ पर और बैठ के यहीं आप रुकना, आपको कमरे देंगे, दाऊँ खाने पीने के बच्चे सारे मस्त हैं आपके सामने, कम दे पाते हैं हमारी क्षमता के अनुसार। लेकिन मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य सिर्फ इतना था कि जब तक इस देश से भिक्षावृत्ति मुक्त नहीं होगी, ये देश दोबारा से विश्वगुरु नहीं बनेगा, और जनता इसे कर सकती है।
तो ये तो ये हमारे पाली गुरुकुल में है। गुरु जी का उद्देश्य सिर्फ इतना है, आप अक्सर ट्रेन में देखते हैं, बस अड्डे के बाहर देखते हैं, सार्वजनिक जगह हॉस्पिटल में, ट्रेन, बस अड्डा या कोई बड़ा मॉल है या कोई बड़ी ऐसी दा-, दार्शनिक स्थल है, पूरे इंडिया में कहीं ना कहीं इस तरीके के बच्चे भीख मांगते आपको ज़रूर मिलेंगे और उनके माँ बाप कहीं ना कहीं उनसे दूर बैठे देखते रहते हैं। अक्सर आपको दिल्ली जैसे बड़े शहर में गाड़ी से कभी न कभी। तो गुरु जी का उद्देश्य सिर्फ ये है कहने का, इन लोगों को भीख ना दें, कोई रोजगार दे या कुछ ऐसा करें या गुरुकुल पहुंचाए।
पहुंचाएं।
गुरु जी ने संकल्प लिया है कि जो भी भीख मांगता बच्चा कहीं भी मिले, आप तुरंत उसकी सूचना हमें दे या हमारे पास पहुंचाए, हम उन बच्चों की परवरिश करेंगे, उनको पढ़ाएंगे लिखाएंगे और एक अच्छा आयुर्वेद डॉक्टर बनाएंगे। गुरु जी
मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि तीन परिवर्तन इस राष्ट्र को करने और तीन कलंक खत्म हो जाएंगे। जब भी आपको भीख मांगता हो बच्चा दिखाई दे, एक चवन्नी मत दो, उसे अपनी गोद में बैठाओ, ऐसे चल बेटा, और गाड़ी में बैठाओ, तुरंत पुलिस के पास ले जाओ और उसे गुरुकुल पहुंचाओ। गुरुकुल के नंबर बोलता हूं, निन्यानवे एक सौ छः चौवन तीन सौ पचानवे। एक भी बच्चे को नहीं नकारेंगे, जब तक अंतिम सांस है एक एक बच्चे को हम पढ़ाएंगे। इससे दूसरा जो फायदा क्या होगा कि जो किडनैपिंग होती है, बच्चों की किडनैपिंग होकर ये भिक्षावृत्ति की बहुत बड़ी लॉबी है। बच्चों को बंबई में, हरिद्वार में भीख मंगवाते हैं, दिन भर टॉर्चर करते हैं और रात को कुछ खाने के लिए देते हैं। बच्चे डरे डरे रहते हैं, मैं जाता हूँ बोलते भी नहीं है।
जैसे ही आप ये काम शुरू करोगे, देशवासी जैसे ही भीख देना बंद करेंगे, वो अपने आप खत्म हो जाएगा, क्योंकि वो व्यापार खत्म हो गया तो बच्चों की किडनैपिंग खत्म हो गई। और जब ये दोनों काम हो जाएंगे तो ये नन्हे नन्हे बच्चे आज जो दोपहर में साढ़े बारह बजे धूप में घूम रहे हैं, इन लोगों की मूर्खता और कर्महीनता की वजह से, क्योंकि ये इकतीस साल की जवान है, इसका पति भी है, दो टाइम अगर मजदूरी करे तो एक हज़ार रुपये कमा सकते हैं, साथ में स्कूल में ही पढ़ा सकते हैं। और स्कूल में नहीं पढ़ाए तो हमारे जैसे बहुत सारे गुरुकुल चल रहे हैं।
गुरुजी ये बच्चे साथ नहीं होंगे तो भिक्षा देगा कौन इनको? ये इनको दिखा गए तो भीख ले रहे हैं ये, यानी कि एक वो इमोशनल इमोशनल हाँ विक्टिम कार्ड,
विक्टिम कार्ड। दूसरा, ये लोग चतुर भी बहुत होते हैं। इन्होंने यहाँ पे तीन अलग अलग स्टेटमेंट बदली। पहली स्टेटमेंट में इन्होंने ये पत्र थमाया, जैसे ही आप आए बोला जी हम भीख मांगने नहीं, हमें तो गांव वालों ने बताया था वहाँ गुरुकुल है दवा। जैसे ही मैंने ये सारी बातें कही कि इस बच्ची को यहीं छोड़ जाओ, आप यहाँ रुकना, गौशाला में काम करना, आपको चार पाँच हज़ार रुपये महीना भी देंगे, आपकी बच्ची पढ़ेंगी। इन्होंने तुरंत स्टेटमेंट बदल दी, जी मैं छोड़ के नहीं जा सकती, मेरी पूरी टीम है, मतलब पूरा गिरोह है पंद्रह लोगों का जो काम करने के लिए। मैंने कहा पंद्रह के पंद्रह को ले आओ, क्योंकि मेरे पास काम करने वाले रुकते ही नहीं है, हिंदुस्तान में कहाँ काम करने वाले लोग हैं। मैंने कहा इस बेटी को छोड़ जाओ, मैं बाइक पे भेजता हूँ, बुला लाओ अपने पति को। नहीं नहीं हम सारे जाएंगे। मैंने कहा सारे चले जाओ, ले आओ। और ये आपको मैं आज ऑन कैमरा कह रहा हूँ, ये वापस नहीं आएंगे और कभी भी भारत में कोई वापस नहीं आएगा। इसका सबसे बड़ा अगर कोई दुश्मन है इन बच्चों का, इसके बच्चों के, इन मासूम बच्चों के बचपन का अगर कोई दुश्मन है, बेटा देख एक बार, डर मत, डर मत, मैं तेरी माँ से भी तेरे लिए अच्छा हूँ बेटा, मैं तेरे को पढ़ाना चाहता हूँ। इन बच्चों का अगर कोई दुश्मन है तो ये लोग दुश्मन नहीं है, इनका कर्म है, इनका कर्म लिख दिया यही करना। दुश्मन वो है जो पढ़ा लिखा सफेद वर्दी वाला, जो दस रुपए बीस रुपए दान दे के सोच रहा मैंने बड़ा काम कर दिया। तुमने काम बड़ा नहीं किया, तुमने इनके बचपन को मार दिया है। बुद्धिहीनता में किया गया, दयावश किया गया कर्म बड़ा नहीं होता, पूरे विवेक और मस्तिष्क के साथ लिया गया निर्णय बड़ा होता है। इस देश को भिक्षावृत्ति मुक्त बनाइए और अगर बच्चा कोई है ऐसा तो गुरुकुल पहुंचाइए।
तो अब वापस आएंगे,
हम वापस मंडी में पड़े अभी।
अभी
मंडी में
आएंगे बहन
यहाँ आएंगे,
जाएंगे, हाँ हमारे साथ वाले मेरी बुआ को लेके आएंगे, मेरी बड़ी बहन को लेके आएंगे, पाँच छः बच्चे भी लेके आएंगे।
यहाँ रहने की है, बच्चों को पढ़ाने की है संभावना,
यहाँ रहने की मेरी बुआ से बोले पढ़ा नहीं किया, हम एक दिन से आ जाएंगे।
कब कब तक आएंगे आप? लामा जी मैं आपसे एक निवेदन,
एक दिन से आ जाएंगे आप।
बीस, हाँ बिस्तवार
लामा जी मैं निवेदन करता हूं आपसे हाथ जोड़ के, मुझे पता है आपके पास समय का अभाव है, एक दिन के बाद आप इसी कैमरे को लेके इस गुरुकुल में आइएगा, आपको सच्चाई पता चलेगी।
चलो एक दिन के बाद फिर यहाँ पहुँचते हैं हम, नहीं तो फिर महेंद्रगढ़ में आपको देखेंगे, तलाशेंगे।
महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़ में हम मंडी में ही पड़े।
ठीक है,
मंडी में पढ़ने की जरूरत नहीं है, भगवान ने खूब दिया, पूरा मकान है, दो दो तीन तीन कमरे आपके हैं, वो आप बच्चों को पढ़ाओ और काम करो।
हम कहाँ पे जाए?
तो देखते हैं कल आने की ये कह रहे हैं, आज बुधवार है, कल बृहस्पतिवार को पाँच छः लोग हैं, ये आएंगे। पन, ये पाँच छः लोगों की कह रही हैं, तो तो देखते हैं ये यहाँ आएंगे या नहीं आएंगे।
हमारे
और बच्चों को यहाँ गुरुजी ने कह दिया कि यहाँ रहिए, बच्चे पढ़िए, इनको सबको यहाँ पे काम भी मिलेगा, रहने के लिए कमरा मिलेगा, खाने के लिए अन्न मिलेगा, और यहाँ पे गौशाला भी है, छोटे मोटे काम है वो यहाँ कीजिए, और आपकी जो सैलरी बनती है वो सैलरी भी दे पाएंगे। तो कल फिर मिलते हैं इसी जगह, जब तक देख रहे हैं हरियाणा न्यूज़ 24। मैं मुन्ना लांबा, मेरे सहयोगी प्रिंस लांबा।